हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S O B W versus W E F women's के बीच में होने वाले 25वें मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Southampton में। सो, ये मुकाबला है साउदर्न ब्रेव वुमेंस और वेल्श फायर वुमेंस के बीच में। तो अगर हम दोनों टीमों की ऑन पेपर बात करें तो साउदर्न ब्रेव वुमेंस जो हैं वो थोड़ी सी आगे हैं और विन करने के चांसेस इनके हल्के से ज़्यादा है, क्योंकि इनका बैटिंग जो डिपार्टमेंट है वो काफ़ी मजबूत दिख रहा है और बॉलिंग डिपार्टमेंट भी काफ़ी मजबूत है। तो ओवरऑल टीम ये जो है थोड़ी सी आगे है। तो थोड़ा सा कोशिश कीजिएगा कि साउदर्न ब्रेव्स के प्लेयर्स को आप अपनी टीम में ज़्यादा कवर कर पाएँ और वेल्श फायर वुमेंस के प्लेयर्स को थोड़ा बहुत आप नेगलेक्ट भी कर सकते हैं, हालांकि उतना भी नहीं, बट फिर भी मेरे हिसाब से तो साउदर्न ब्रेव्स ही इस मैच को जीतने वाली है। तो उसी हिसाब से अपनी टीम फॉर्म कीजिएगा। आगे वीडियो में मैं आपको हर एक प्लेयर के बारे में इन्फो दूंगा, यानी कि साउदर्न ब्रेव के जो ग्यारह प्लेयर खेलेंगे उनके परफॉर्मेंसेस क्या चलते आ रहे हैं टी ट्वेंटी और The Hundred में, और साथ ही साथ वेल्श फायर वुमेंस के जो प्लेयर्स हैं उनके टी ट्वेंटी में परफॉर्मेंसेस कैसे रहते हैं और The Hundred में वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, उस बेसिस पे फिर हम आपको ड्रीम इलेवन टीम बताएंगे और फैन टू प्ले की टीम बताएंगे। तो इससे आपको कैरियर स्टैट्स भी समझ में आ जाएंगे हर एक प्लेयर के, और इसके अलावा रिसेंट फॉर्म भी उनका समझ में आ जाएगा और फिर आप समझ जाएंगे आपको किन को कैप्टन वाइस कैप्टन इस मैच में रखना चाहिए और किन को अपनी ग्यारह की प्लेयर में ग्यारह की प्लेयर की टीम में इंक्लूड करना चाहिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं, चलते हैं Fantasy Xpress डॉट कॉम पर, जहाँ पर आपको आर्टिकल मिल जाएगा S O B W versus W E F W के बीच में मैच होने वाला है। सो गाइस, ये जो मैच है ये ग्यारह अगस्त आज खेला जाएगा साढ़े सात बजे इंडियन टाइम के हिसाब से The Rose Bowl Southampton में। Pitch Report की अगर हम बात करें तो Southampton में रन्स काफ़ी बन जाते हैं, तो एक आप कह सकते हैं अच्छा batting-friendly यहाँ का विकेट रहता है, तो रन्स काफ़ी एक्सपेक्टेड यहाँ पे रहेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करें बॉलर्स की तो overhead conditions की वजह से यहाँ पे बॉलर्स को काफ़ी हेल्प मिलेगी जो हमेशा मिलती है। थोड़ी बहुत आप कह सकते हैं कि spinners और पेसर्स के बीच में थोड़ा एक दो विकेट ऊपर नीचे चलते रहते हैं, ऐसा नहीं है बाइस्ड विकेट नहीं है, जैसे कि कल के मैचेस में हमने देखा था कि spinners बहुत ही अच्छे रोल में थे और spinners के आगे पेसर्स बिल्कुल भी नहीं चल रहे थे। तो ऐसा यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे पेसर्स spinners दोनों बराबर से चलते हैं, तो आप अच्छे क्वालिटी पेसर्स और क्वालिटी spinners को टीम में लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, वो विकेट अलग था, ये विकेट अलग है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और Pitch Report जब आपको मिलती है, जब टॉस होता है, उस टाइम पे थोड़ा सा अवेयर रहा कीजिएगा। स्ट्रीमिंग के टाइम पे आपको विकेट के बारे में ज़्यादा नॉलेज हो जाती है, क्योंकि देखिए रिसेंट कंडीशन जो होती हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ना कि हम ये जो आपको बताते हैं, क्योंकि हम ये आपको बताते हैं एवरेज बेसिस पे जो यहाँ पे पुराने मैचेस हुए उस बेसिस पे, और वो रिसेंट कंडीशंस होती हैं। इसलिए आपको हमसे टेलीग्राम से भी जुड़ के रखना है अगर हमें कोई अपडेट मिलता है पिच के रिगार्डिंग, क्योंकि देखिए पिच अगर आपको पता है तो आधा मैच आपके हाथ में, अगर आपने पिच का एनालिसिस नहीं करा तो आपकी पूरी टीम खराब हो सकती है। ये चीज़ आप दो तीन मैचेस से देख रहे होंगे, और हमारी टीम चल भी इसलिए रही क्योंकि हम पहले पिच को देखते हैं, पिच को रीड करते हैं, फिर टीम्स बनाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको आगे बता दूँ हर एक प्लेयर का स्टैट, और फिर हम टीम बनाएंगे, और टीम में अगर कोई अपडेट होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा पिच के अकॉर्डिंग। सो गाइज, ये रहा वेल्श फायर वुमेंस का स्क्वाड और ये रहा साउदर्न ब्रेव वुमेंस का स्क्वाड।
Southern Brave वुमेंस की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर परफॉर्मेंस की एक बार बात कर लेते हैं। तो स्मृति मंधाना जो कि राइट हैंडेड बैट्समैन है, इन्होंने 140 मैचेस खेले टी ट्वेंटी प्लस हंड्रेड मिला के, एवरेज इनका 27 के आसपास का बनता है। The hundred में इनके पिछले पाँच स्कोर्स जो रहे हैं उसमें आप देख सकते हैं एक बार परफॉर्मेंस बहुत अच्छी आई है, बाकी टाइम खराब परफॉर्मेंस रही है स्मृति मंधाना की तरफ से। हालांकि इसके पहले टी ट्वेंटीज़ में परफॉर्मेंस इनका बहुत ही अच्छा चल रहा था, तो थोड़ा सा फॉर्म के अगेंस्ट खेल रही हैं, बट बड़ी प्लेयर है इसलिए हम इनको ड्रॉप नहीं कर सकते हैं। फिर आती हैं D Wyatt, right handed batsman ये भी हैं, 226 मैचेस इनके टी ट्वेंटी प्लस हंड्रेड मिला के होते हैं, 4000 से ऊपर रन है, एवरेज इनका 23 का बनता बनता है, मंधाना से थोड़ा सा कम है, स्ट्राइक रेट भी मंधाना से थोड़ा सा कम है 122 का। The hundred में इनका परफॉर्मेंस फिर भी थोड़ा सा बेटर लग रहा है, पिछले तीन मैचेस से 20 प्लस रन हर बार कर रही हैं, एक फिफ्टी लगाया हुआ है, तो मंधाना से परफॉर्मेंस अच्छा आ रहा है व्याट का the hundred tournament में। बट उससे पहले अगर आप टी ट्वेंटी फॉर्म देखें तो व्याट का उतना अच्छा नहीं था जितना अच्छा स्मृति मंधाना का था। तो स्मृति मंधाना जो है वो टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स में आगे हैं, और वहीं हम बात करें डैनी व्याट की तो ये हैं आगे यहाँ पे The Hundred Matches में। तो आपके लिए दोनों ही प्लेयर मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि दोनों का फॉर्म जो है किसी का आ, किसी टूर्नामेंट में अच्छा है, किसी का किसी टूर्नामेंट में अच्छा है, बट दोनों ही प्लेयर काफ़ी बढ़िया हैं। एवरेजेस अगर आप देखें कैरियर के तो दोनों प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है, मंधाना थोड़ी ज़्यादा रखती हैं। फिर बात करते हैं सोफिया डंकली की, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है ये भी, चौवन मैचेस अभी तक खेले, तेरह का बैटिंग एवरेज ज़रूर है, बट पिछले कुछ मैचेस अगर आप The Hundred के देखें तो उनके काफ़ी अच्छे रहे हैं। सॉरी मैं लास्ट मैच यहाँ पे अपडेट करना भूल गया। सो गाइज मैंने अपडेट कर दिया रिकॉर्ड्स को, क्योंकि वो शॉर्ट मैच था इसलिए मैंने उसको अपडेट नहीं करा था, बट थोड़ी सी इंपॉर्टेंस उसकी रहेगी क्योंकि उसमें कुछ बैट्समैन ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। जैसे सोफिया डंकली ने उस मैच में पचास रन लगाए थे, और अगर आप इसका इनका फॉर्म देखें तो पिछले तीन चार मैचेस से ये भी काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस दे रही हैं, बल्कि मैं तो बोलूँगा डैनिली व्याट और इसके अलावा स्मृति मंधाना से भी बेटर परफॉर्मेंस पिछले कुछ मैचेस में सोफिया डंकली का देखने को मिला है। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा नोटिस करिएगा, जो प्लेयर है नंबर तीन पर बैटिंग करने आ रही हैं, बट खेल बहुत अच्छा रही हैं। इनका बैटिंग एवरेज ज़रूर कम है, but recent form the hundred में बहुत अच्छा चल रहा है, इसलिए आपको उनको टीम में लेना चाहिए। फिर आती हैं स्टेफनी टेलर जो कि नंबर चार पे बैटिंग करती हुई आपको दिखेंगी साउदर्न ब्रेव की तरफ से। राइट हैंडेड बैट्समैन है, right arm off break bowler है, चौंतीस का इनका बैटिंग एवरेज बनता है। The hundred matches की अगर हम बात करें तो आखिरी कुछ मैचेस की परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, कुछ मैचेस में रन्स बनाए हैं, कुछ में विकेटें ली हैं, मिला जुला परफॉर्मेंस रहा है स्टेफनी टेलर का, बट हमेशा एक अच्छी ऑप्शन होती है कप्तानी और वाइस कप्तानी की। मैं अपनी टीम में इनको वाइस कैप्टनसी दे सकता हूँ क्योंकि कैप्टनसी की बेस्ट ऑप्शन तो मेरे हिसाब से Hayley Matthews रहेंगे, क्योंकि अभी वेस्ट इंडीज़ के जो मैचेस पाकिस्तान से हुए थे वुमेन्स वाले, उसमें भी आपने देखा था Hayley Matthews ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दिया था, शॉर्ट फॉर्मेट में भी और लॉन्ग फॉर्मेट में भी। वैसे तो बड़े फॉर्मेट में स्टेफनी टेलर ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, बट शॉर्ट फॉर्मेट में तो आपके लिए Hayley Matthews ज़्यादा बेटर रहेंगी। तो आपके लिए वाइस कप्तानी ऑप्शन फिर स्टेफनी की ही बन जाती है। स्टेफनी के हंड्रेड मैचेस के परफॉर्मेंसेज आपके सामने हैं और साथ ही साथ टी ट्वेंटी मैचेस जो वो खेलती हैं उनके परफॉर्मेंस भी आपके सामने है। थोड़े से रिकॉर्ड्स कुछ कुछ मैचेस में एवरेज है, बट फिर भी एक भरोसेमंद प्लेयर है। फिर आती है बॉशर जो कि नंबर पाँच पे बैटिंग करने आएंगी, आखिरी मैच में बत्तीस रन की इन्होंने पारी खेली। इनका बैटिंग एवरेज काफ़ी ज़्यादा कम है और इनके रिकॉर्ड्स आमतौर पर इतने अच्छे रहते नहीं जितना अच्छा पिछले मैच में खेली है, तो भरोसेमंद प्लेयर नहीं है, बट जीएल वगैरह में ट्राई करना हो तो कर सकते हैं। फिर आती है अमांडा वेलिंगटन, जो थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर सकती है और बॉलर ये बहुत अच्छी है। अभी The Hundred टूर्नामेंट में अगर हम बात करें पिछले छः मैचेस की, तो पिछले छः मैचेस में तीन बार इनको विकटें मिली हैं और बंचेज में विकटें लेके गई हैं, दो विकटों से चार विकटें तक निकाली हैं। साथ ही साथ इसके पहले टी ट्वेंटी फॉर्मेट में जब मैचेस खेल के आई हैं तो पुराने पाँच में से पाँच मैचेस में इनको विकटें मिली हैं, तो ओवरऑल रिकॉर्ड इनका काफ़ी अच्छा बनता है। एक सौ चालीस इनिंग में एक सौ तिरपन विकटें इनके नाम पे है। Right hand batsman, right arm medium pacer है, तो ये आपकी टीम में मेरे हिसाब से होने चाहिए। फिर बात करते हैं आन्या श्रबशोल की, ये भी राइट आर्म मीडियम पेसर है। एक सौ उनतीस मैच में इनकी एक सौ इक्यावन विकटें हैं, बट रिसेंट फॉर्म इनका उतना अच्छा चल नहीं रहा है। पिछले छः मैचेस में इनको भी तीन बार विकटें मिली हैं, चार विकेट, एक विकेट, एक विकेट। जैसे वेलिंगटन का रिकॉर्ड है फिफ्टी परसेंट का, वैसे श्रबशोल का भी The Hundred में फिफ्टी परसेंट रिकॉर्ड ही चल रहा है। बट अगर आप बात करें टी ट्वेंटी फॉर्मेट की, तो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पिछले पाँच मैच में इनको दो ही बार विकेट मिली है, जहाँ पर वेलिंगटन को पिछले पाँच मैचेस में पाँच बार विकटें मिली हैं। तो वेलिंगटन जो है वो बॉलिंग में थोड़ा सा बेटर करनी है श्रबशोल के मुकाबले, तो आपको श्रबशोल से ज़्यादा प्रेफरेंस पहले अमांडा वेलिंगटन को भी देना चाहिए, क्योंकि बैटिंग में भी थोड़ा सा आप आएंगी और प्लस बॉलिंग में भी थोड़े से रिकॉर्ड अच्छे इनके अभी रिसेंटली चल रहे हैं। फिर आती हैं फी मॉरिस, पच्चीस इनिंग में चौबीस बार, पच्चीस मैचेस में चौबीस इनिंग में बॉलिंग करी है और बाईस विकेटें निकाली हैं। रिसेंट फॉर्म इनका कुछ खास नहीं चल रहा है, पिछले पाँच The Hundred Matches में एक ही बार विकेट मिली है, दो विकेटें, और उसके अलावा हर मैच में विकेटलेस गई। इसके अलावा पहले टी ट्वेंटी मैचेस जो खेल के आए हैं उसमें भी रिकॉर्ड लगभग फिफ्टी फिफ्टी का इनका रहा है। फिर आती हैं Tara Norris, left arm medium bowler हैं ये, दस मैच में दस इनिंग में बॉलिंग करी है, दो विकेटें मात्र निकाली हुई हैं। The Hundred टूर्नामेंट में पिछले छः सात मैचेस में मात्र एक विकेट इनको मिली हुई है, तो भरोसेमंद प्लेयर ये भी बिल्कुल भी नहीं है। फिर आती हैं कार्ला रोड, जो कि काफ़ी नीचे बैट करने आ रही हैं, बट विकेट कीपिंग करती है तो आपको उसमें थोड़े बहुत पॉइंट दे सकती है। स्ट्रॉन्ग टीम का हिस्सा है तो विकेट कीपिंग के ज़रूर आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देंगी ये। थर्टी सेवन मैचेस में एट्टी फाइव रन है इनके, बारह का बैटिंग एवरेज, स्ट्राइक रेट अस्सी का है। The Hundred Matches में चार बार इनकी बैटिंग नहीं आई, लास्ट मैच में आई थी तो चार रन लगाए थे। इसके बाद बात करें लॉरेन बेल की, right arm fast medium bowler हैं ये। रिसेंट फॉर्म इनका भी काफ़ी तगड़ा चल रहा है, टीम की मेन बॉलर में से एक हैं। अगर हम बात करें पिछले छः मैचेस की The Hundred के, तो छः में से दो बार इनको विकेट नहीं मिली, बाकी चार बार इनको विकेटें मिली हैं। साथ ही साथ टी ट्वेंटी में अगर हम बात करें तो पिछले पाँच मैचेस में तीन बार इनको विकेट मिली हैं, तो इनका सक्सेस रेट सिक्सटी परसेंट से ऊपर है। बॉलिंग स्टाइल काफ़ी ज़बरदस्त है, फास्ट मीडियम बॉलर है, तो आपको इनको अपनी टीम में कंसिडर करना चाहिए, विकेट टेकर प्लेयर है। इसके बाद बात करते हैं वेल्स फायर वुमेन्स की, जो कि थोड़ी सी वीक दिख रही है Southern Brave Women's के सामने। ब्रायन स्मिथ यहाँ पे ओपन करेंगी Hayley Matthews के साथ, जिसमें ब्रायन स्मिथ का बैटिंग फॉर्म उतना अच्छा नहीं चलता है। पिछले मैच में ज़रूर अड़तीस रन इन्होंने लगा दिए, बट अगर आप बात करें The Hundred Matches की, तो उसके में आप देखिए बैटिंग में सत्ताईस, तीन, तीन, एक, उन्नीस, ये इनके पिछले चार पाँच मैचेस के परफॉर्मेंस है आखिरी मैच से पहले। और टी ट्वेंटीज़ में भी अगर हम बात करें जो आखिरी तीन चार मैचेस खेल के आए उसमें बैटिंग में परफॉर्मेंस उतना अच्छा इनका रहता नहीं है। बॉलिंग में ये फिर भी थोड़ा सा बेटर कर लेती है, बट बैटिंग में रिकॉर्ड उतने अच्छे ब्रायन स्मिथ के नहीं है, बट फिर भी आप इनको टीम में लेकर चल सकते हैं।
Hayley Matthews की बात करें तो ये आपकी टीम की कप्तान होनी चाहिए, उन्नीस का इनका बैटिंग एवरेज बनता है। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखें तो बैटिंग में परफॉर्मेंस पिछले तीन टी ट्वेंटी मैचेस का अगर हम देखें, हंड्रेड मैचेस को हटाइए, टी ट्वेंटी के आखिरी तीन मैचेस में एक बार चली है और बॉलिंग में ये हर बार चली है टी ट्वेंटीज़ में। अब The Hundred की अगर हम बात करें तो आखिरी मैच में तेरह है, उसके पहले अट्ठाईस, इक्कीस, इकहत्तर, तैंतीस, तीस, तो मोस्ट ऑफ the matches में बैटिंग में काफ़ी बढ़िया कर रखा है। साथ ही साथ अगर हम बॉलिंग रिकॉर्ड देखें, शून्य पे इकतीस, दो पे तेरह, तीन पे तेईस, एक पे बीस, शून्य पे पंद्रह, एक पे उनतीस, तो मोस्ट ऑफ the match में विकेटें भी इन्होंने निकाल रखी हैं, कंप्लीट बॉलिंग करने के लिए जानी जाती हैं। अच्छी प्लेयर है वेस्ट इंडीज़ टीम की और स्टेफनी टेलर से थोड़ा सा बेटर कर सकती हैं, इसलिए ये मेरी कैप्टन होंगी और वाइस कैप्टनसी स्टेफनी को दूंगा या फिर और भी कुछ ऑप्शन है मैं अभी आपको आगे बता दूंगा। इसके बाद आते हैं जी रेड मायने। रेड मायने का देखिए The Hundred में फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है। पिछले अगर हम बात करें छः मैचेस की, दो बार परफॉर्मेंस इनकी अच्छी आई है, बट इसके पहले जब ये टी ट्वेंटीज़ वगैरह खेल के आए तो लगभग हर मैच में इनका परफॉर्मेंस अच्छा आ रहा था। कह सकते हैं कि टी ट्वेंटीज़ में ज़्यादा बेटर खेली हैं रेड मायने रिसेंटली, ना कि The Hundred Matches में। तो ये आपके लिए हमेशा एक ट्रम्प कार्ड बनी रहेंगी, टॉप ऑर्डर में आती हैं, तो आप इनको अपनी टीम में चाहें तो कंसीडर कर सकते हैं। रिसेंट फॉर्म हंड्रेड में उतना अच्छा नहीं चल रहा, बट टी ट्वेंटीज़ में काफ़ी ज़बरदस्त इन्होंने खेला था अभी रिसेंटली, तो उस हिसाब से आप पिक कर सकते हैं इनको। अगर हम बात करें सारा टेलर की, तो सारा टेलर का फॉर्म थोड़ा सा अभी ख़राब चल रहा है। देखिए आखिरी दो टी ट्वेंटी मुकाबले जो खेल के आई थी उसमें एक मैच में चली थी, और The Hundred Matches की अगर हम बात करें तो पिछले पाँच छः मैचेस उठा के अगर आप देखेंगे तो मुश्किल से एक आध ही मैच में परफॉर्मेंस थोड़ा सा ठीक ठाक रहा, उनतीस रन के आसपास का। बाकी सारे मैचेस में बीस से कम रन लगाए हैं। हालांकि कभी कभार आपको कैचेस स्टंपिंग के पॉइंट दे देती है, यहाँ पर मैंने लिख रखा है, हर जब जब इन्होंने कैचेस स्टंपिंग के पॉइंट दिए हैं आपको दिख जाएगा। वन सी यानी कि एक कैच, वन एस मतलब एक स्टंपिंग, यहाँ पर मैंने वो चीज़ टी ट्वेंटीज़ में भी लिख रखी है। तो ये आपको विकेट कीपिंग से कुछ पॉइंट हमेशा ज़रूर देंगी, या तो कैचेज या स्टंपिंग के, बट बैटिंग में अभी रिसेंटली फॉर्म जो है सारा टेलर का उतना अच्छा नहीं चल रहा है। फिर बात करते हैं सोफिया लव की, बैटिंग एवरेज इक्कीस का है, आखिरी तीन टी ट्वेंटी मैच इनके उतने अच्छे नहीं है, एक मैच में चली हैं और The Hundred Matches में तो बिल्कुल भी नहीं चली हैं, एक मैच में भी बीस का स्कोरिंग भी नहीं कर रखी है, तो ये प्लेयर भी आपके कोई काम की नहीं है। फिर बात करते हैं एलिस मैक्लॉयड की, जिनका अठारह मैचेस में एक सौ चौबीस रन है, जिनके ग्यारह का बैटिंग एवरेज है, अठारह मैच में सात बार बॉलिंग करी हो, सातों बार विकेट निकाली हैं। रिसेंट फॉर्म The Hundred में बात करें तो आखिरी मैच में बॉलिंग नहीं करी, सिर्फ बैटिंग से पाँच रन बनाए थे, उसके पहले वाले मैच में छः रन बनाए थे और शून्य पे दस इनका परफॉर्मेंस था। इसके बाद हम बात करते हैं, सॉरी यहाँ पे लास्ट मैच में एलिस मैक्लॉयड ने उन्नीस रन भी लगाए थे, उसके बाद पाँच और छः का परफॉर्मेंस है। यहाँ पर बात करते हैं पेपा क्लेरी की, पिचहत्तर मैच में तिहत्तर इनिंग्स में बॉलिंग करी है, सत्तावन विकेट निकाले हैं। आखिरी कुछ अगर हम बात करें इनके The Hundred Matches की तो लास्ट मैच में विकेटलेस गई हैं, उसके पहले दो विकेटें, एक विकेट, शून्य विकेट, एक विकेट, एक wicket, most of the matches में विकेट निकाल के जाती हैं। इस टीम की मेन बॉलर यही है। यहाँ पर अगर हम बात करें इनके टी ट्वेंटी पर परफॉर्मेंस की तो आखिरी तीन मैचेस में एक बार बॉलिंग नहीं करी, दो बार बॉलिंग करके हमेशा विकेट लिए हैं। राइट आर्म मीडियम बॉलर है, आपकी टीम में होने चाहिए। फिर बात करते हैं हेनेसी की। हेनेसी काफ़ी नीचे बैट करने आती है, वरना थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेती हैं। प्लस बॉलिंग में हालांकि इनका उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, देखिए चौबीस मैच में अठारह बार बॉलिंग करी, सात बार विकेट निकाली हैं, तो कन्वर्जन रेट इनका बहुत कम है थोड़ा सा, आप कह सकते हैं दो तीन मैच में एक आध बार विकेट लेके जाती हैं, तो उस लिहाज से आपके लिए बैटिंग सेक्शन से ठीक ऑप्शन हो सकते हैं। अगर इनको विकेट मिल गई तो तो ठीक है, बट अगर विकेट नहीं मिली तो ये बैटिंग सेक्शन में आपके लिए उतने अच्छे ऑप्शन नहीं होंगी। ये बैटिंग सेक्शन में आपको दी हुई है, इसलिए मैं ये आपकी चीज़ आपको बता रहा हूँ। इनके रिकॉर्ड टी ट्वेंटीज़ के आप देख सकते हैं, मोस्ट ऑफ the matches में फ्लॉप ही गई हैं।
The hundred matches की अगर हम बात करें तो उसमें भी परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है। जब आपके पास चॉइस ना हो तभी आप इनको पिक कीजिएगा। अगर चॉइस आपके पास अच्छे बैट्समैन की होती है या फिर नॉर्मल बैट्समैन की भी होती है तो हेनिसी को पिक मत कीजिएगा। फिर आती है केटी जॉर्ज, जिनका फॉर्म तो ठीक है बट ये थोड़ी सी इंजर्ड चल रही है, जिस जिस वजह से ये बॉलिंग वगैरह नहीं कर रही, बैटिंग में भी काफ़ी नीचे आ रही, तो इनको लेने का मतलब नहीं बनता, ये सिर्फ अभी टीम के लिए एज अ फील्डर ही खेल रही हैं। फिर आती है Nicole Harvey, leg break googly bowler हैं, बॉलिंग स्टाइल थोड़ा सा अलग है बट फिर भी ठीक पिक आपके लिए हो सकती हैं। चार मैच चार इनिंग तीन विकटें, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं दिख रहा है, मोस्ट ऑफ द मैचेस में विकेटलेस जा रही हैं। हाना बेकर की बात करें तो इनका परफॉर्मेंस भी कुछ खास नहीं है। पिछले चार टी ट्वेंटी मैच उठा के देखेंगे तो एक बार विकेट मिली है और पिछले चार The Hundred Matches उठा के देखेंगे तो दो बार विकेटें मिली हैं। कोई परफॉर्मेंस बहुत अच्छा नहीं है इनका, कह सकते हैं तीस पैंतीस परसेंट मैचेस में इनको विकेटें मिलती हैं। इनके ओवर्स वगैरह भी करते रहते हैं, कभी हार्वी के कट जाते हैं कभी बेकर के कट जाते हैं, तो इन पर आप ज़्यादा ट्रस्ट भी नहीं कर सकते। एक्स्ट्राज में इनके पास एलेक्स ग्रिफिथ है जिनके खेलने के चांसेस और भी ज़्यादा कम है, इनका रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है। तो ये हो गई बात दोनों टीमों की, सारा कुछ मैंने आपको बता दिया, स्टेट्स वगैरह बता दिया। आप एक बार और यहाँ पर विजिट कर लीजिएगा Fantasy Xpress डॉट कॉम पर और देख लीजिएगा रिकॉर्ड्स को ठीक से। अब हम बात करते हैं ड्रीम इलेवन और फैन टू प्ले टीम की, क्या हमारी टीम इस मैच में होने वाली हैं। सो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम की। ड्रीम इलेवन पर थोड़ा सा क्रेडिट का इशू रहेगा। सो गाइस ये मेरी ड्रीम इलेवन पे टीम रहने वाली है। थोड़ा सा क्रेडिट का इशू है जिसकी वजह से मैं यहाँ पे कार्ला रड को ले पाया हूँ, स्टेफनी सॉरी सारा टेलर को नहीं ले पाया। सारा टेलर का हालांकि फॉर्म भी इतना अच्छा नहीं चल रहा है। मैंने अभी आपको उनके पाँच मैचेस आखिरी दिखाए थे, उसमें एक उनतीस रन की पारी है, बकाया सारे मैचेस में उनके स्कोर जो हैं पंद्रह बीस से नीचे रहे हैं, बट फिर भी आपके लिए काफ़ी बड़ी ऑप्शन रहेंगी सारा टेलर। जहाँ जहाँ पॉसिबल हो आप सारा टेलर को प्रेफर कीजिएगा। कार्ला रड को आपको सिर्फ मजबूरी में लेना है क्रेडिट मेंटेन करने के लिए। यहाँ पर मैंने देखिए पहले आपको बता रखा है साउदर्न ब्रेव वुमेन्स की टीम जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और ये तीनों के तीनों प्लेयर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, खास करके डंकली का परफॉर्मेंस अभी रिसेंट मैचेस में मंधाना और व्याट से भी अच्छा आया हुआ है, तो इसको आप सेकेंडरी प्लेयर लेके ना चले, आप इसको मेन प्लेयर लेके चलिएगा। तो डंकली को भी आपको टीम में कंसीडर करना है, मंधाना व्याट को भी करना है। The hundred की अगर सिर्फ बात की जाए तो सबसे बढ़िया फॉर्म अभी डंकली का चल रहा है, उसके बाद व्याट का चल रहा है, फिर मंधाना का चल रहा है। बट अगर आप टी ट्वेंटीज़ भी अगर आप देखेंगे तो टी ट्वेंटीज़ में आपको दिखेगा कि मंधाना का फॉर्म ज़्यादा बेटर था, फिर व्याट का फॉर्म था, फिर डंकली का फॉर्म था। तो थोड़ी सी अपोजिट चीज़ें चल रही हैं, रैंकिंग थोड़ी सी उल्टी हो जा रही है, बट ओवरऑल इन्हीं तीन प्लस पे साउदर्न ब्रेव की ज़्यादातर बैटिंग टिकी हुई है। साथ ही साथ स्टेफनी टेलर जो कि नंबर चार पे बैटिंग करने आएंगी, इनको भी आपको नहीं भूलना है, ये आपकी वाइस कप्तानी के लिए काफ़ी अच्छी हो सकती है। फिर यहाँ पे मैंने Hayley Matthews को टीम में पिक करा है, ब्रायन स्मिथ को लिया है जो दो, दोनों टीम के लिए ओपन करती हैं। जैसे ब्रायन स्मिथ का बैटिंग रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बट Hayley Matthews बैटिंग में काफ़ी अच्छा कर सकती है। बॉलिंग में बात करें तो बॉलिंग में भी मैथ्यूज ज़्यादा बेटर कर सकती है ब्रायन स्मिथ के मुकाबले। यहाँ पे हमने अमांडा बेलिंगटन को टीम में पिक करा है क्योंकि अभी हमने रिकॉर्ड भी देखे थे तो श्रब शोल से ज़्यादा अच्छे रिकॉर्ड अमांडा बेलिंगटन होल्ड करती है। The hundred tournament में तो दोनों की रिकॉर्ड थोड़े से ठीक ही चल रहे हैं, आप कह सकते हैं एवरेज परफॉर्मेंस चल रही है, बट टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड उठा के देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा तो वेलिंगटन जो थी पिछले पाँच मैचेस में हर बार विकेट इनको मिली है टी ट्वेंटी के आखिरी कुछ मैचेस देखेंगे तो। और वहीं अगर हम बात करें अन्ना श्रबशोल की तो पाँच में से शायद दो ही बार उनको विकेटें मिली हैं। तो ओवरऑल फॉर्म जो है वेलिंगटन का ज़्यादा बेटर है, जहाँ पे श्रबशोल कभी कभी एक एक विकेट निकाल देंगे, वहाँ पे वेलिंगटन कभी कभी दो दो विकेटों से ज़्यादा निकाल जाती हैं। तो वेलिंगटन मेरी थोड़ी फेवरेट चॉइस रहेंगी। उसके बाद अगर ट्राई करना चाहें तो श्रबशोल को ले सकते हैं।
यहाँ पे पीपा क्लीरी को मैंने टीम में पिक करा, इनकी टीम की ठीक ठाक बॉलर हैं वेल्स फायर की, और हार्वी को पिक करा है थोड़ा सा मजबूरी में। इनकी जगह देखिए आपके पास ऑप्शन रहेंगे काफ़ी ज़्यादा, आप चाहें तो बेकर को पिक कर सकते हैं, और भी साढ़े आठ कैरेट में आपको फी मॉरिस वगैरह की ऑप्शन, टारा नॉरिस वगैरह की ऑप्शन मिलेगी, उनको ट्राई कर सकते हैं, बट किसी के भी रिकॉर्ड इतने अच्छे हैं नहीं। लॉरेन वेल को आपको टीम में पिक करना है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है इनका, बॉलिंग स्टाइल काफ़ी ज़बरदस्त है, पीपा क्लेरी इंपॉर्टेंट है। हार्वी की जगह पर थोड़ा बहुत आप रोटेशन कर सकते हैं बॉलर्स में, और वो मैं आप पर छोड़ता हूँ, आपके पास ऑप्शन काफ़ी है, फी मॉरिस, टारा नॉरिस और इसके अलावा आपके पास बेकर वगैरह भी मिल जाएंगी, तो उनको ट्राई करते रहिएगा। ये मेरी ड्रीम इलेवन पे टीम रहने वाली है। रिस्की एंड क्या रहेगा कार्ला रेड का, क्योंकि यहाँ पे आपको एक प्लेयर बड़ा तो छोड़ना पड़ेगा, तो मैंने यहाँ पे सारा टेलर को टीम में जगह नहीं दे पाया, क्योंकि एक को तो छोड़ना ही था, तो सारा टेलर का रिकॉर्ड थोड़ा सा ख़राब मुझे दिखा तो मैंने उनको छोड़ दिया। बाकी प्लस के रिकॉर्ड थोड़े अच्छे थे तो उनको मैंने टीम में जगह दे दी। तो पूरी स्टैट बेस्ड टीम बनी है। कैप्टन मेरी यहाँ पे Hayley Matthews, वाइस कैप्टन रहेंगी स्टेफनी टेलर। अब बात करते हैं फ़ैन टू प्ले पे टीम की। फ़ैन टू प्ले पे थोड़ी सी आपकी कम रिस्क की टीम बनेगी, कैसे बनेगी मैं आपको बताता हूँ। So guys fan to play की ऐप ओपन कर ली है, ओपन करते हैं टीम को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे दो बॉलर्स और दो बैट्समैन के साथ भी टीम बना सकते हैं, तो थोड़ी सी टीम आपकी सेफ बन जाएगी। सबसे पहले मेरे पास ऑप्शन में विकेट कीपिंग सेक्शन में देखिए, मेरे पास इस बार सारा टेलर भी थी फ़ैन टू प्ले पे, और मेरे पास रेडमैन भी थी। आपको बता चुका हूँ, देखिए ड्रीम इलेवन पे भी अगर आप बना रहे हैं टीम तो रेडमैन को आप टीम में भले ही ना लें, बट ध्यान रखिएगा उनका टी ट्वेंटी में फॉर्म बहुत ही तगड़ा था, सारे प्लस से बढ़िया खेली हैं, चाहे आप व्याट को कंपेयर कर लें, मंधाना को कंपेयर कर लें, उनका टी ट्वेंटी फॉर्म बहुत अच्छा रहा है यहाँ पे रेडमैन का। और मैंने देखिए सारा टेलर को आप चाहें तो ले सकते हैं एज अ विकेट कीपर, क्योंकि आपको एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकती हैं, बट सारा टेलर का बैटिंग फॉर्म जो है उतना अच्छा नहीं चल रहा है जितना रेडमैन का चल रहा है, तो मैंने रेडमैन को थोड़ा सा प्रेफर किया, आप चाहें तो यहाँ पे सारा टेलर को भी ले सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में अगेन वो तीन इंपॉर्टेंट प्लेयर स्मृति मंधाना, सोफिया डंकली, व्याट, तीनों को मैं टीम में कंसीडर करूंगा। ऑलराउंडर मैंने यहाँ पे पाँच ले लिए, क्योंकि आपको ऑप्शन मिलती है फैन टू प्ले पे पाँच ऑलराउंडर्स लेने। पांच ऑलराउंडर्स में मैंने यहाँ पे Hayley Matthews को लिया है, ब्रायन स्मिथ को लिया है, Stephanie Taylor, Amanda Jade Wellington और अन्ना श्रबसोल को टीम में कंसीडर कर लिया। जहाँ पे मैंने आपने देखा था ड्रीम इलेवन पे मैंने पिक करा था हार्वी को, जिनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है मुझे, तो यहाँ पे मैं एक बॉलर कम करके अन्ना श्रबसोल को भी ले पाया हूँ। तो यहाँ पे मेरी टीम जो है वो थोड़ी ज़्यादा सेटल्ड लग रही है मुझे और ज़्यादा बेटर बन रही है, तो मैं यहाँ पे थोड़ा अच्छा इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ। कैप्टन मैंने रखा है Hayley Matthews को, वाइस कैप्टन रखा है स्टेफनी टेलर को, आप भी यही टीम के साथ जा सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन चाहे तो थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकते हैं। ब्रायन स्मिथ एक ठीक ठाक ऑप्शन है, बट बहुत ज़्यादा भरोसेमंद तो ये भी नहीं है। और अगर हम बात करें यहाँ पे बैट्समैन में, तो यहाँ पर आप किसी पे एक्जैक्टली ज़्यादा भरोसा कर नहीं सकते, क्योंकि आपको पता है The Hundred Matches में आगे रहती हैं डैनी व्याट और सोफी डंकली। वहीं टी ट्वेंटी मैचेस अगर आप कंसीडर करेंगे तो आपको स्मृति मंधाना और व्याट आगे दिखेंगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो आपके लिए तीनों ही प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट टीम का हिस्सा है, तो लेकर चल चलिएगा। रेडमैन को भी आप जीएल वगैरह में ट्राई कर लीजिएगा। तो एक बार आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए मेरी फ़ैन टू प्ले की टीम का। अब देखते हैं फ़ैन टू प्ले पे challenge fantasy. So guys challenge fantasy मैंने ओपन कर ली है और चैलेंज फैंटेसी में आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस लगे हुए हैं। एंट्री फी आप देख सकते हैं, प्राइजेस आप देख सकते हैं। सो, जो आपको ठीक लगे उस एंट्री फी और प्राइस वाली आप कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर सकते हैं, जो भी आपको लगता है वीक है या फिर जिसको आप हरा सकते हैं। ठीक है, चार वर्सेस चार की टीम आप उतारनी है उतार सकते हैं, या फिर दो वर्सेस दो की टीम भी उतार सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी लीग्स लगी हुई हैं। आप यहाँ पे खुद से भी टीम बना सकते हैं। जैसे क्रिएट योर ओन चैलेंज में मैं जाता हूँ तो यहाँ पे आप खुद का चैलेंज भी बना सकते हैं। मैं चलिए मैं यहाँ पे दो प्लेयर का चैलेंज बनाता हूँ। एक टीम में मैं रख लेता हूँ Hayley Matthews को। अब अदर टीम में मैं क्या करूँगा, मुझे पिक करना पड़ेगा सामने वाली टीम से कोई एक अच्छी ऑलराउंडर या फिर एक बैट्समैन को या फिर एक अच्छी बॉलर को। आपके पास ऑप्शन है, डैनी वैट दिख रही हैं आपको, स्मृति मंधाना दिख रही हैं, सोफिया डंकली दिख रही हैं जो टीम की लीडिंग रन स्कोरर हैं। इसके अलावा बैटिंग सेक्शन में आ, मैंने आपको बता ही दिया। ऑलराउंडर सेक्शन में आपके पास अमांडा जेड वेलिंगटन है, स्टेफनी टेलर हैं, ये हैं आपके पास कुछ अच्छे ऑलराउंडर्स। बॉलिंग सेक्शन में आपके पास आन्या श्रबशोल हैं, लॉरेन बेल है, इनमें से किसी को आप पिक कर सकते हैं। तो चलिए मैं ऑलराउंडर को पिक करता हूँ स्टेफनी टेलर को। तो नेक्स्ट करते हैं, कैप्टन रखता हूँ मैं यहाँ पे Hayley Matthews को और मेरी टीम में स्टेफनी टेलर भी हैं। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का एक कॉन्टेस्ट बनाता हूँ जिसका प्राइस रहेगा नाइन हंड्रेड रुपीज़ और इसको करते हैं कन्फर्म। अब ये जो टीम है दो प्लेयर की, जहाँ पे मैंने Hayley Matthews स्टेफनी टेलर को लिया है, अब ये आपको फीड में दिखने लगेगी। तो जो भी चाहे तो इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर सकता है कोई भी यूज़र, और ऐसे आप अपना खुद का चैलेंज क्रिएट कर सकते हैं या फिर दूसरों के चैलेंज फीड में जाके एक्सेप्ट भी कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है, आपको खुद से कॉन्टेस्ट बनानी है या दूसरों की कॉन्टेस्ट में एंटर करना है अपनी टीम लगाकर। सो गाइस, अब वीडियो यहाँ पर करते खत्म। फैन टू प्ले पे अगर आपने अभी तक रजिस्टर नहीं करा तो कर लीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे ही दिया है। Refer Code FX लगाएंगे तो आपको कुछ बोनस मिल जाएगा, फ्री एंट्रीज मिलेंगी। इसके अलावा hundred percent bonus usable contest भी आपको दिखने लगेंगे। तो FX यूजर बनना आपका काफ़ी ज़रूरी है। तो जब भी आप साइनअप करें FX कोड जरूर लगा दें ताकि आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स होते रहें। सो गाइस, अब वीडियो यहाँ पर करते खत्म। Okay guys, bye, best of luck.